Breaking News, Ice AI का Important Announcement for CA Student सबसे पहले जान लेते इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक पे बात करेंगे यह Ice AI का बहुत ही Important Announcement है जो की एक्जाम में एपियर किये थे CA exam में जून 22 में अभी जो November 22 का exam हो रहा इससे पहले वाले में जो student exam में एपियर किये थे उन student के लिए Important है चाहे उस exam में student fail किये हो या pass कियो सारे student के लिए Important है Ice AI ने previous exam का marksit e-locker release कर दिये है कोशना सकता marksit e-locker क्या होता एक टाइप का digital marksit होता है जो student pass किये उनके लिए भी release किये हैं जो student fail किये उनके लिए भी release किये हैं कोशना सकता है इसको कैसे आपको download करना है आपको Ice AI के exam website पे login करके इसको download करना होता है आपको सबसे पहले Ice AI के exam website प्यास जाना है यहाँ पे अपना user ID password से login कर लेना है SSP portal का अलग user ID password होता है exam website का अलग user ID password होता है इस बार first time SSP portal पे student exam form फील कर रहे है इससे पहले जो भी exam हुआ था सारे student exam form फील किये होंगे exam website पे login करके तो आपके पास user ID password होगा उससे login कर लीजिएगा मान लेते हैं आपके पास user ID password नहीं होता है तो नीचे में option है forget password का आप forget भी कर सकते हो जैसे ही आप लोग लोग इन करोगे अपना user ID password दे कर के इसमें तो good news है उन्हें student के लिए जो की digital markset का वेट कर रहे थे यहाँ पे देख सकते हो markset e-locker may 22 और इस पे view option है आप click करके download कर सकते हो यहाँ पे आपको download करने का option मिल जाएगा आपको यहाँ पे click कर देना जैसे ही click करोगे तो download हो जाएगा यहाँ पे देख सकते हो यह pass student है और इनको digital markset मिल गया है यह student किसे reason से fail हो गया ते इनको भी digital markset मिल गया है question आना ही निचे यह pass को मिलता या fail को मिलता सारे student download कर सकते है एक सोटा सा update है कि CA foundation June 22 का digital markset अभी तक release नहीं किया गया है अभी तक सिर्फ CA intermediate and CA final में 22 exam का digital markset को release किया गया है अभी CA foundation student अभी login करेंगे exam website पे दो December 21 लिख करके closed हैगा because कि वहाँ पे because इसलिए कि June 22 का release नहीं किया गया है 10 से 15 दिन के अंदर में आप लोगों का भी digital markset को release कर दिया जाएगा जैसे ही release करेगा जल से जल डाउनलोड कर लिजए एक otherwise closed लिख देगा वहाँ पे वैसे जैसे ही update होगा ये चैनल आप लोगों को inform कर देगा और जो CA student first time CA का exam December 22 या November 22 में दे रहे हैं उनको सीधा इस announcement को skip कर देना है इस वीडियो को जवर शेयर कर दिए CA intermittent या CA final का exam May 22 में दिए उन student के साथ ताकि वो लोग भी digital markset अपना डाउनलोड कर सके और लास्ट में छोड़ा सा request करेंगे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe करके आउन लोटिफिकेशन वेल दबा दिए ताकि आपको CA related एक भी important अपडेट या announcement मिसना हो पाए